गुद मॉर्णिंग स्टुडेंट्स आज हम मैच की वर्क्षुट सॉर्फ करेंगे बच्छो ओके आप मैच काउमवग कौनशी कौपी में करते हो बताओ मैच काउमवग आप स्क्वेर लाइन की कौपी में करते हो ना तो चलो आज हम स्क्वेर लाइन की कौपी में वर्क्ष question क्या है match the number with the objects देखो आपको one side में Okay तो आपको क्या करना है match करना है यह देखो first example आपको teacher करके दिखाएंगे, देखो first example आपको teacher आपको करके दिखाएंगे, तो चलो आपको क्या करना है पहले counting करना है, तो चलो counting करो, one, two, three, four, five, six, seven, कितने object है बच्चो ये seven object है ना, तो आपको second, जो second side है उसमें आपको numbers धूर्णना है, seven number कहाँ पर लिखा है ब येस, तो आपको ऐसे seven numbers से आपको ऐसे match करना है, देखो, ऐसे जैसे teacher ने बताया ना, वैसे ही, पहले आपको count करना है, और फिर second side में numbers धूर्णना है, फिर आपको match करना है, ओके, ऐसे teacher ने आपको one example करके दिखाएंगे, वैसे आपको पूरे examples sort करने है, ओके, देखो बच् first example क्या है, यह क्या है, बच्चों, यह balls है, बच्चों, सभी same है, क्या, सभी same balls है, सभी same balls है, क्या, देखो ध्यान से, कुछ तो different होगा है, आपको different कुछ दिख रहा है, क्या different है, star, यह star different है बच्चों, तो यह आपको क्या करना है, जो same similar दिख रहा है, उसे आपको circle नहीं टीचर ने आपको first example solve करके दिखाया ना वैसे आपको पूरे example solve करने है ओके देखो बच्चो आपको next page पे setting करने है या पर date writing करना है page number 2 डालना है ओके आपको margin draw करनी है ओके देखो अब third question क्या है circle the correct number देखो one side में आपको pictures दिये है one side में आपको numbers दिये है ना दिख रहे है ना तो देखो पहले आपको count करना है अभी चलो teacher के साथ count करो one two three four five six seven क्या कितने triangles है बच्चो seven triangles है ना तो देखो या पे one side में numbers दिख रहे है या आपको seven number कहाँ पे दिख रहा है यह है क्या नहीं यह है ना seven number तो आपको उसे क्या करना है circle करना है ओके देखो अब इटेचर ने आपको one example solve करके दिखा ऐसी आपको पूरे examples solve करने है पहले आपको count करना है फिर numbers में वो counting जितना number आपने count किये वो ढूटना है और उसे circle करना है तो देखो बच्चो अभी next question क्या है match the pair देखो आपको one side में numbers दिये है second side में भी आपको numbers दिये है तो आपको first side के numbers second side के numbers से match करना है teacher आपको first example करके दिखाएंगे देखो first क्या है 2020 number दिख रहा है ना तो आपको second side में आपको 2020 number दूडना है बताओ कहाँ पर है यह है या नहीं यह है या नहीं यह है ना 2020 number yes तो आपको 2020 को second side से 2020 तक match करना है आपको pencil से match करना है बच्चों के 2020 को second side में जो number लिखा है 2020 उससे match करना है अभी teacher ने आपको one example करके दिखाना ऐसी आपको पूरे examples करने है और पूरा question आपको complete करना है तो चलो अभी हम next देखते है देखो बच्चों next page पे आपको फिर से setting करने है पहले margin आपको draw करना है या पर date writing करना है ओके next question देखो क्या है count and write the numbers देखो one side में आपको pictures दिया है औ one side में आपको box दिया है ना तो आपको पहले pictures count करना और box में writing करना है numbers की ओके तो देखो count करो teacher के साथ one two three four five six seven eight nine one zero ten one one eleven कितने stars है बच्चों one one eleven stars है ना तो आपको देखो box दिख रहा है ना तो आपको वो box में one one eleven writing करना है अभी देखो teacher ने आपको one example solve करके दिखाया ऐसी आपको पूरे examples solve करने है पहले आपको pictures count करना है and then boxes में number writing करना है तो चलो अभी हम next देखते है next question क्या है write the missing numbers देखो आपको numbers आते हैं ना पूरे numbers आते हैं ना counting करना कितने आते है टीचर ने कितने numbers सिखाया बच्चों आपक teacher ने आपको writing करना भी आता और आपको बोलना भी आता है ना बच्चों तो चलो अभी हम missing numbers लिखेंगे ओके देखो first example कौनसा number है बच्चों यह 9 है ओके 9 के बाद क्या आता बच्चों 10 आता है तो यहापे blank box है ना तो यहापे क्या writing करना आपको 1010 तो चलो writing करो 1010 1010 के बाद क्या आता बच्चो 1111 तो ऐसे आपको जो missing number है वो आपको writing करना है 9 के बाद यहापे 10 चाहिए था ना पर नहीं यहापे box दिया था वहापे आपको 1010 लिखना था ओके तो ऐसे आपको 9 1010 1111 यह complete हो गया ना बच्चों तो ऐसे आपको missing numbers लिखने है teacher ने आपको बाकी के दो एक्जामपल्स आपको खुद से करना है टीचों ने अभी समझाना बच्चों कैसे examples करते हैं missing number राइटिंग करना है यहापर ओके ऐसी आपको properly पूरी वरक्षिट सॉर्फ करना है बच्चों जैसे teacher ने सेटिंग किया है वैसे आपको प्रॉपर सेटिंग करना ह है वरक्षिट सॉर्फ करनी है अच्छे से वरक्षिट सॉर्फ करने है जैसे teacher ने समझा है वैसे ही ओके थैंक यू बाई